हेलो नमस्क्राइब दोस्तों स्वागत आपका यू की जी के चैनल वाई और आज की जो मेरी वीडियो है वो है आपके यू टैट सी टैट या जितने वाइपके एक्जाम होता है टी यानि की टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट के लिए जाए वो किसी भी स्टेट के हो यह आपके कमिंग अप एक्जाम में तो बने रही हैं मेरे साथ इस वीडियो के आंदर और मैं आपको बताऊंगा वो कुछ 30 कोशन जो आपके एक्जाम में नमस्कार दोस्तों आज हम फिर से एक बार आपके सामने सिक्षा मनोव ज्यान यानि एजिगेशन साइकलोजी और सिक् प्रश्ण आपके समख्च रखेंगे जो विगत एल्टी के पेपर में लेक्चर के पेपर में और यू टैट सी टैट इन पेपरों में आप देख सकते हैं तो आईए चलते हैं पहले क्वेशन के और किस आई में मानव चिंतन में तर्क का आरंब होता है चार उप्शन है बा सही तरीके से हम आंसर बता सकते हैं कि वह थोड़ा सोचनी की बात होती है पूछा गया किस आई में मानव चिंतन में तर्क का आरंब होता है कब से तर्क करना सुरू कर देता है बाल्य आवस्ता में ये सैसर आवस्ता तो जो बच्चा होता हो बाल्य आवस्ता से ही आप चिं श्रोगा बाल्य आवस्तर 2. मानव में अस्ताई दातों की संक्या है कब से दाताने सुरू होते हैं कोई confirm नहीं है 32 दात मनुष्य के परिपक्कों में हो जाने पर होते हैं तो दोस्तों option है 32, 22, 12, 38, 36 तो दोस्तों 32 परिपकों में होते हैं इसलिए गलत आंसर 22 है ये अस्ताई दातों के संक्या होती है कम से कम बच्चे के मुँवें 20 दात होते ही है Next question Adolescence पुस्तक के लेखक है Adolescence पुस्तक के लेखक है Fried, Stanley Hall, Biggie, Thundike तो मैं आपको बता दूँ इस चारों राइटर है जो Adolescence पुक लिखी है और Stanley Hall ने लिखी है Next question के ओर Do को सब्द का अर्थ है Do को सब्द का अर्थ है Do को का अर्थ है भीतर से, बाहर से, उपर से, निची से Do को होता है बाहर, आउट तो इस कांसर बाहर से होगा Next question दोस्तों Question number 5 Manovigyan किस प्रकार का विज्ञान है जो ये Manovigyan है, psychology है ये किस प्रकार का विज्ञान है दोस्तों ये question एक बार के L.T. के question प्रशन पत्तर में पुछा गया था इसको ध्यान अवस्य दे Manovigyan असुद विज्ञान है प्राकरतिक विज्ञान है विधायक विज्ञान है ये सामज़िक विज्ञान है जो विकल्प है है आप इनसे बल्कुल समझ रहे होंगे कि प्राकरतिक किसे बोलते है असुद किसे बोलते है सामज़िक किसे बोलते है तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि जो मनोवग्यान साइकलोजी है ये विधायक विज्ञान है बरतमान में सिक्षा मनोवग्यान का अध्यन विसाई है जो प्रिजन टाइम में सिक्षा साइकलोजी है इसका अध्यन विसाई क्या है चेतना है चेतना पर हम रिसर्च करते हैं या साइकलोजी बताते हैं या मस्तिस्क पर करते हैं या मानव के ब्योहार पर या आत्मा पर दोस्तों चेतना पर हो नहीं सकता है मस्तिस्क पर भी नहीं हो सकता है आत्मा बहुत असंभव है इसलिए दोस्तों उप्शन बसता है मानाव के ब्योहार पर उप्शन सासाई है नेक्ट क्वेशन डिस्टलेक्सिया किस से संबंदेता है डिस्लेक्सिया किसे सम्मधिते है चार अप्सन है बियोहर सम्मधि विकार से मांची विकार से गणतिय विकार से और पठन विकार से दोस्तों यह क्वेसन याद रखने वाले क्वेसन है तो इसका अंसर होगा पठन विकार से डिस्लेक्सिया किसे सम्मधिते है पठन विकार से next question के चलते है question number 8 पुरुस इस्त्रियों के अपेक्चा जादा बुद्धिमान होते है या कतन किसका है या किसी इसको दर्साता है बहुत राइटरों ने का है दोस्तों तो सही हो सकता है क्या या लेंगिंग पुर्वागरा को दर्साता है या बुद्धि के भिन पक्षों के लिए सही है या दोस सही है चार उपसंदी हैं तो दोस्तों पुरुस इस्तियों के अपेक्चा जादा बुद्धिमान होते हैं यह हम बिल्कुल नहीं कह सकते हैं क्योंकि आज आप देख सकते हैं इस प्रिजन टाइम पे चाहे male हो चाहे female हो सब एक से बढ़कर एक हैं हम किसी की side नहीं कर सकते यह ज़्यादा है तो दोस्तों यह है landing पूरागरा को दर्साता है next question के उसलते है question number 9 0 से लेकर 25 बुद्धि लब्धी को कहते है जिसका 0.25 बुद्धि लब्धी निकलती है उसको क्या कह सकते है मूरक बालक, जड़ बालक पिछड़ी बालक या मंद बुद्धि बालक दोस्तों उसको बता दूँ यह आप सिक्टे सास्त के पुस्तों को में पढ़ते होंगे इसको बोलते है जड़ बालक next question गेश्टलाट का अर्थ है पुल्णाकार, संग्यान, अनुमान, अनुबंद गेश्टलाट का अर्थ है पुल्णाकार पुल्ण रूप से जितना भी आकार है वो पुल्ण होना चाहिए तो गेश्टलाट का अर्थ है next question प्रासंगिक अंतरबूत परिक्षण में कितने कार्ड होते है प्रासंगिक अंतरबूत दोस्तों मैं इसका अंसर बढ़ा दूँ आपको प्रासंगिक अंतरबूत में 31 कार्ड होते है next question परिपक्वता एक उधारन की जब बालक सीखता है परिपक्वता का एक उधारन वो है कि जब बालक सीखता है क्या सीखता है पढ़ना, चलना, साइगिल चलना या चित्रांकन करना परिपक्वता जब बच्चे में परिपक्वता होते है तो सबसेले बच्छे क्या करता है, ड्राइंग करता है, कभी इधार उधार, तो चित्रांकन करना, तो option 4 वला सही होगा, next question, बुद्धी लब्धी सब्धी का सबसे पहले प्रियोग किया था, किष्णी किया दोस्तों, ये सिक्षे सास्त्रे आपने, ये question में पहले आ चुके ह बुद्धी लब्धी का सब्धी का सबसे पहले प्रियोग, धंडाइग ने किया, विलियम स्टन ने किया, ये अलफेड विने ने किया, ये टर्मन ने किया, तो दोस्तों मैं आपको बता दू, इसका option 4 वला टर्मन ने बुद्धी लब्धी सबसे पहले प्रियोग किया था बुद्धिलिप्दी का next question काल्च सनिक के अनुसार संकल्पना का पुनर गठन क्या है काल्च सनिक के अनुसार यह राइटर है संकल्पना का पुनर गठन क्या है तो दोस्तों चार उप्सनें ब्योहार, चिंतन, सब्द, समस्या है बिए आप नहीं है दोस्तों, बिल्कुल सेकेंड अंसर चिंतन है, यही राइट अंसर, इसका अंसर होगा चिंतन नेक्ट अंसर, question निम्न मैंसे कौन सा थन्डाइक का गौन नियम है गौन नियम बोल सकते हैं, बुविद रूप से, एक मुख्य फोकस दिया गया है प्रवाव का नियम पर तत्परता का नियम, साद्रिष्य अनुक्रिया का नियम या अभ्यास का नियम तो दोस्तों थांडाइक ने साद्रिष्य अनुक्रिया का नियम दिया है नेक्स्ट क्रेशन निम्न मैंसे सामुविक बुद्धी क्रियात्मक परिक्षण है इस चार ओप्षन दिया है बिने सायवन बुद्धी परिक्षण या आर्मी अलफा परिक्षण या स्टेनफोर्ट बिने स्केल या आर्मी पीटा परिक्षण इन में से सामुविक बुद्धि क्रियात्मक परिक्षण कौन सी है तो दोस्तों यह है आर्मी बीटा परिक्षण option 4 next question स्याही धबा परिक्षण इंक बूर्ट टेस्ट के निर्माता है स्याही धबा परिक्षण पार्थिकरम में लचीला पन प्रत्यक्षक को लाभनवित करने के लिए प्रστयवित किया गया है ? पार्थिक्रम मुटावर पर सब्च्छक्ट का उसमें लचीला पन उसको ब्रहिए स्धादर गया तरी के वाले का गया है ? टीचर को या बच्चों को या चार ओप्सन दिये गए अयोगे बालकों को मदरसा वा मकतब को अनसोचित जाती या अन्य पिछड़े वर्गों को या उपरियुक्त सभी को तो दोस्तों मैं आपको बतातूं जो लचिलापन दिखाते हैं थोड़ा धीरा करना वो अयोगे बाल होते हैं जो मंद बुद्धी हैं या प्रतिवासाली हैं या पिछड़ा है या उपरोक्त सभी बिसिष्ट बालक दोस्तों ये चारों ही ऑप्सन सही हैं इसलिए इसका अंसर फोर्ट वाला नेक्ट क्वेसन सिस्व में जन्म की समय हड्डियों की संक्या होती है दोस्तों एक पक को होता था वो हड्डियों जूडती रहती है तो दोस्तों चार अप्सन दिये हैं 206, 270, 350, 260 तो इसका अंसर होगा 270 बच्चे में लोग 300 का अन्वान करते हैं लेकिन 300 गलत है 350 भी गलत है क्योंकि जो राइटरों ने यो दार्सिनिकों ने 270 साइंटिस्टों ने 270 का आकड़ा दिया है तो सिस्व में जन्म केसे में 270 हड्या होती है नेक्ट क्रेशन मानल चिंतन में तरक का आरंब होता है मानव चिंतन में तरका आरंब होता है सैसरवस्ता में, बल्लवस्ता में, किसरवस्ता में या सभी में तो दोस्तों बल्लवस्ता में ही चिंतन में तरका आरंब होता है नेक्ट क्वेसन भासा विकास का सिद्दाम्त दिया है बासा विकास का सिद्दान्त किस ने दिया है दोस्तों कोलर ने, फ्राइड ने, चौमस्की ने या थांडाइक ने तो दोस्तों ये अप्सन होगा सावला चौमस्की ने ही बासा विकास का सिद्दान्त दिया है नेक्ट क्वेसन दोस्तों बिद्यालाई का वातावन निर्भर करता है, जो हमारा स्कूल है, उसका वाजावन किस पर निर्भर करता है, मुखिया पर, सिक्षकों पर, छात्रों पर, या सभी पर, तो दोस्तों, आप question देख सकते हैं, कितने सुन्दर तरीके से पूछा है, हम अब जिसी बच्चों पर ही या साय ऑपर ही टिक मारेंगे लिए कि दोस्तों, ऐसा नहीं है, हम थोड़े इस question में जाएं अंदर, बिद्यालाई का वातावन, तो बिद्यालाई का वातावन किस पर बनता है, बच्चों पर बनता है, लेकिन कौन बनाता है, निर्भर किस पर करता है, ये teacher पर करता है, कि अचेतन मन की तुलना की गई है, अचेतन, जो चेतन नहीं, अ मतलब नहीं, चेतन नहीं है, उसके तुलना किसे गई है, आत्मा से, स्वर्ग से, हिम खंड से, ये किसी से भी नहीं, तो दोस्तों, हिम खंड से, हिम मतला परवत, खंड मतला पहार, परवत का पहार, बरफ का पहाड जो पीगलता भी रहता है अच्छेतन मन कुछ चेतना नहीं होती है नेक्ट क्षेशन सरवर्थम बुद्धी का बैग्यानिक मापन किस ने किया तो दोस्तों ये क्षेशन भी पहले आ चुका है बिने ने टर्मन ने एबिन हास ने या वुंट ने तो दोस्तों मैं आप तो दोस्तों इसका भी का विचार यह था आ बिने ने ने थै्मनने एबिन हास ने बुंट ने तो दोस्तों इसका ऑप शोगी हमगाई विचार दिया था सब्सका इसे मोडसा मोगी help होगा मोटवस्टार लिए 5 महादब मौटम लेटिन सब्सेव हुई है नेक्ट क्वेशन अभी प्रेणा के संदर में भोजन है अभी प्रेणा के संदर में भोजन है आवसकता है या प्रोचसाहन के लिए या चालक के लिए या प्रणोवत के लिए तो दोस्तों हम अभी प्रेणा किसी के लिए करते हैं तो किसके लिए करते हैं प्रोच सहान के लिए बोजन का कारे प्रोच सहान होता है तभी बच्चा आगे बढ़ता है अभी प्रेणित होता है कच्छा से पलायन करने वाली छात्रों के प्रति आपा ब्योहार होगा आप दवनात्मक ब्योहार करोगे या प्रसंसात्मक ब्योहार करोगे या साहनबूति पूर्ण रखोगे या निदानात्मक करोगे उसको उसका निदान करोगे next question or last question रचनात्मक आकलन के लिए उचित उपकरण नहीं है ज़ो रचनात्मक आकलन है उसके लिए उचित उपकरण कौन सा नहीं है हम question ढंक सिपने उपकरण है नहीं लिखा इख, उपकरण नहीं है तो दोस्तों, चार उपसन दिएगे मौखिक प्रश्ण सत्र परिक्षा प्रश्णोत्रिय दर्थकारिय रचनात्मक आकलन के लिए जो रचनात्मक कहम कारे करते हैं मौखिक प्रश्ण हो सकता है सत्र परिक्षा नहीं हो सकता है प्रश्णोत्रिय हो सकता है दर्थकारिय भी हो सकता है तो इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद, मिलते हैं को नहीं वीडियो के साथ, तब तक के लिए थेंक यू एंड बाई